जय हिंद साथियों। दोस्तों आज का ये वीडियो Airforce से रिलेटेड है कि इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप महिला कैंडिडेट Airforce कैसे ज्वाइन कर सकती हैं, इसके लिए एज, हाइट, qualification, रनिंग क्या होनी चाहिए। दोस्तों पहले इंडियन Airforce में डायरेक्ट भर्तियां की जाती थी, लेकिन अब आपको अग्निवीर वायु के माध्यम से देखने को मिलेगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और इस वीडियो में मैं आपको गर्ल्स कैंडिडेट के बारे में योग्यता, हाइट, वजन, दौड़ कितना होना चाहिए, इसके बारे में मैं आपको बताऊंगा। अगर आप मेल Airforce के बारे में जानना चाहते हैं तो इसका वीडियो आई बटन पे यहाँ पे दिख रहा होगा, उसको जाके आप डायरेक्ट देख सकते हैं। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले तो दोस्तों आप लोग की ये भर्ती अग्निवीर के माध्यम से कराई जाती है और इसके लिए दोस्तों सबसे पहले आप लोग के ऑनलाइन फॉर्म निकाले जाते हैं जो कि आपकी ऑल इंडिया के लिए होता है और इसमें ऑल कैटेगरी के लोग अप्लाई कर सकते हैं, जैसे कि U R, E W S, O B C, S T, S C, किसी भी जाति के लोग इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं, कोई बाध्य नहीं है। फॉर्म दोस्तों आप लोग का ऑनलाइन होता है जिसमें आपको एक मंथ का टाइम दिया जाता है फॉर्म ऑनलाइन करने के लिए। इसके जैसे ही फॉर्म आपको ऑनलाइन होगा, सबसे पहले मैं आपको वीडियो बना के बता दूंगा कि कैसे फॉर्म को ऑनलाइन करना है, तो चैनल को सब्सक्राइब करके जुड़े रहिए। दोस्तों फॉर्म ऑनलाइन की फीस जो है साढ़े पाँच सौ रुपये है, प्लस जी एस टी चार्ज भी है। qualification की बात करें दोस्तों तो इसमें देखिए दो प्रकार की आपकी पोस्ट देखने को मिलती है, साइंस और अदर देन साइंस। ठीक है, तो अगर आप साइंस के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो इसके लिए दोस्तों आपको टेन प्लस टू पास होना चाहिए, चाहे किसी भी बोर्ड से हैं आप, बोर्ड का इसमें कुछ नहीं देखा जाता है, कोई भी बोर्ड से आप पास होने चाहिए, बशर्ते आपके पास सब्जेक्ट होने चाहिए जो कि मैथ, फिजिक्स, इंग्लिश होने चाहिए। ठीक है, और टोटल आपके पचास परसेंट अंक से ज़्यादा होना चाहिए टोटल का परसेंटेज, और आपके इंग्लिश में पचास परसेंट एबव होना चाहिए, तब आप इस साइंस के लिए अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है, या अगर आपके पास तीन साल का कोई डिप्लोमा इंजीनियरिंग कोर्स है तो भी अप्लाई कर सकते हैं, जैसे mechanical, electrical, electronic, automobiles, computer science, अगर इनमें आपके पचास परसेंट है तब भी, भी आप इस फॉर्म को साइंस कैटेगरी के लिए अप्लाई कर सकते हैं। नेक्स्ट है दोस्तों जो कि अदर देन साइंस है, उसके बारे में हम बात करते हैं। तो अदर देन साइंस के लिए दोस्तों आपको बारहवीं पास होना चाहिए, उसको भी पचास परसेंट अंकों के साथ, और आपके इंग्लिश में पचास परसेंट अंक होने ही चाहिए, तभी आप इस फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे। हाइट की बात करें दोस्तों तो इसमें महिला कैंडिडेट के लिए एक सौ बावन सेंटीमीटर हाइट रखी गई, वन फिफ्टी टू सेंटीमीटर। जैसे बात करें दोस्तों नॉर्थ ईस्ट हिल एरिया से जो कैंडिडेट हैं उनका वन फोर्टी सेवन सेंटीमीटर हाइट नापा जाएगा, बशर्ते उनके पास उनकी डोमिसाइल सर्टिफिकेट होनी चाहिए इस छूट पाने के लिए, तभी उनको ये छूट दिया जाएगा। एज की बात करें तो एज साढ़े सत्रह से इक्कीस वर्ष देखी जाएगी इसमें, बशर्ते आप अनमैरिड कैंडिडेट हैं तभी इस फॉर्म को आप अप्लाई कर पाएंगे।
दोस्तों फेज वन में आपका फॉर्म ऑनलाइन होने के बाद आपका एग्ज़ाम होता है, सीबीटी एग्ज़ाम, जिसमें आपको क्वालिफाई करना रहता है। जैसे मैं बात करूं, अगर आप साइंस कैटेगरी के लिए अप्लाई करते हैं तो इसमें आपके फिजिक्स, मैथ, इंग्लिश रहते हैं, आपके सत्तर क्वेश्चन रहते हैं, साठ मिनट का टाइम दिया जाता है, ठीक है। इसके लिए एक क्वेश्चन एक सही करने पे और ज़ीरो पॉइंट टू फाइव की माइनस मार्किंग रहती है। अगर वही आप अदर देन साइंस के लिए अप्लाई करते हैं दोस्तों, तो उसके लिए आपके रीजनिंग, जीके, जीएस और इंग्लिश से क्वेश्चन आते हैं, जो कि आपकी टेन प्लस टू लेवल के रहते हैं। इसमें आपको पैंतालीस मिनट का टाइम दिया जाएगा और पचास क्वेश्चन आपको करने रहेंगे। इसमें भी दोस्तों एक नंबर दिया जाएगा प्लस के लिए, अगर आप गलत करते हैं तो ज़ीरो पॉइंट टू फाइव की माइनस मार्किंग रहेगी। तो जो भी कैंडिडेट दोस्तों ये एग्ज़ाम क्वालिफाई करते हैं उनको फिजिकल के लिए बुलाया जाता है। फिजिकल का आपको एडमिट कार्ड वेबसाइट पे अपलोड किया जाता है और आपको ईमेल और मोबाइल नंबर पे भी अपडेट दी जाती है। तो जो भी कैंडिडेट एग्ज़ाम क्वालिफाई करते हैं दोस्तों फिजिकल के लिए उनको एडमिट कार्ड दिया जाता है। फिजिकल में दोस्तों आपकी वन पॉइंट सिक्स किमी की रनिंग होती है, आठ मिनट के अंदर में आपको क्वालिफाई करनी है। दस आपको सीटअप करने हैं जो कि डेढ़ मिनट में आपको करने हैं, पास होने हैं उसमें। पंद्रह स्क्वाट है जो कि आपको एक मिनट के अंदर में करने हैं। फिजिकल पास करने के बाद आपको मेडिकल के लिए लेटर दिया जाएगा। ये आपका मेडिकल जो होता है दोस्तों वो Indian air force medical team के द्वारा आपका मेडिकल कराया जाता है। इसके बाद आप लोग के फाइनल मेरिट वेबसाइट पर अपलोड की जाती है और आपको ईमेल के माध्यम से अपडेट दी जाती है। फिर दोस्तों आपको ट्रेनिंग के लिए भेज दिया जाता है, जो भी कैंडिडेट फाइनल मेरिट में रहते हैं। सैलरी की बात करें दोस्तों तो सैलरी आपके तीस हज़ार से चालीस हज़ार तक रहेगी। चार साल की सेवा आप कर सकेंगे और जो भी कैंडिडेट चार साल के बाद परमानेंट होते हैं उनको Airforce में रख लिया जाता है, वो परमानेंट हो जाते हैं, तो उनको Airforce की पूरी सुविधाएँ दी जाती हैं। उसमें कौन कौन सी सुविधाएं हैं उसकी वीडियो अवेलेबल है चैनल पे, तो उसको जाके आप देख सकते हैं। दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही, हम मिलते हैं नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ। जय हिंद, जय भारत।